Hello students, मैं आपको बताने जा रहा हूँ, class Aves के बारे में कुछ और important points, जैसे कि अगर हम बात करें birds की skin की, तो skin जो है वो बिल्कुल pure dry होती है, ठीक है, और उसके उपर कोई glands present नहीं होती है, except for the oil gland, एक oil gland होती है, वो भी base of the tail, यानि कि tail के base पर present होती है, वो क्यों होती है, जिसस waterproof हो जाएंगे, यानि कि water उसको गीला नहीं कर पाएगा, तो feathers क्या है, waterproof मतलब गीले नहीं होंगे, और वो easily fly कर सकते हैं ठीक है, तो इसलिए oil gland present होती है, second number यह है कि heart जो होता है birds में, वो four chambered होता है, ठीक है, पहली class है, जिसमें heart four chambered होता है, अगर हम और points की बात कर रहे है तो sexes जो होते हैं, वो separate होते हैं, birds जो होते हैं, oviparous होती है, यानि कि egg laying होती है, और यह इनका development होता है, वो direct होता है, मिलते हैं एक और नहीं वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहे है, all the very best.